नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। आपको पता है कि मार्केट में एवरीडे गिरावट हो रही है, वो ग्लोबल वॉलेटिलिटी की वजह से है। निफ्टी एंड सेंसेक्स दोनों नए निचले स्तर को छू रहे हैं और बहुत ही बुरा हाल है। हर small cap, mid cap, large cap सारे स्टॉक गिर रहे हैं। तो उसी टाइम पे स्टॉक का चुनाव करना बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है दोस्तों। मार्केट में काफ़ी टाइम के बाद बहुत अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिल रही है। तो अभी के टाइम पे कौन से स्टॉक लेना चाहिए उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। स्टॉक का मैं नाम बताऊं उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं दोस्तों कि ये स्टॉक का जो डेली चार्ट है 19 फरवरी के इस स्टॉक ने अच्छा हाई उसका लाइफ टाइम हाई बनाया था। उसके बाद जब मार्केट में कोविड का जो ब्रेकआउट हुआ उसके बाद जो मार्केट में गिरावट आई, चारों तरफ बिकवाली थी। एट that time ये स्टॉक जो था उसने अपना लो थोड़ा बनाया और मार्केट में और निफ्टी का पार्ट है ये स्टॉक, ब्लू चिप स्टॉक है और ये स्टॉक ने अच्छा रिटर्न पास्ट में दिया हुआ है। और ये स्टॉक पहला स्टॉक होगा जो 8 अप्रैल को उसका लाइफ टाइम हाई बनाया, यानी कि मार्केट में बुरे हाल थे, सारे स्टॉक पिटे हुए थे, बट अपना जो लाइफ टाइम हाई था उसको एक ही दो एक या दो मंथ के अंदर ही उसने लाइफ टाइम हाई बनाया। तो दोस्तों स्टॉक का नाम है HUL। अभी ये स्टॉक क्यों चार्ट के ऊपर अच्छा लग रहा है उसके ऊपर मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि गिरते हुए मार्केट में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है स्टॉक सिलेक्शन दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि जो बॉटम बनाया था स्टॉक ने तो वो सेवन वन सेवन सिक्स जीरो के आसपास था। जो दूसरा बॉटम बना वो आप देख सकते हैं कि 1896 के ऊपर बना, और जो तीसरा बॉटम बना तो वो बना 1997 का। आप देख सकते हैं इसका बहुत ही सिंपल सा कि मार्केट में जब करेक्शन आया, नीचे आया, फिर हाई बनाया, फिर नीचे आया, फिर छोटे छोटे पर्वत बना के ऊपर चढ़ा, फिर वो नीचे आया, फिर छोटे छोटे पर्वत बना के ऊपर चढ़ा, फिर वो ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर नीचे आया, नीचे आया। बट इसमें एक ही चीज मार्क करनी है कि जो लो है वो दर बदर अपर हो रहे हैं। ये ऐसी निशानी होती है दोस्तों कि कोई भी स्टॉक में जब भी ऐसा होता है, यानी कि स्टॉक अपने न्यू हाई की तरफ बढ़ रहा है। तो अभी का जो सपोर्ट लेवल हमें दिख रहा है वो अराउंड 2120 के आसपास का दिख रहा है दोस्तों, और अभी का स्टॉक है वो 2237 का है। अगर इमीडिएट आप सपोर्ट की बात करें तो ये जो लेवल है 2188 का, वो एक सपोर्ट लेवल के तौर के ऊपर छोटा सा सपोर्ट लेवल है, बट अच्छा सपोर्ट लेवल जो प्रीवियस लो है स्विंग लो वही माना जाएगा। अगर वो लेवल तोड़ देता है दोस्तों तो फिर स्टॉक में काफ़ी अच्छा वहाँ से SPORT लेने की क्षमता है, क्योंकि ये SPORT लेवल काफ़ी अच्छा है और आने वाले दो से तीन महीने के अंदर क्या TARGET बन सकते हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो रिट्रेसमेंट लाइन जो अभी छोटा सा स्विंग लो है, वहाँ से जो लो बनाया था स्विंग हाई से स्विंग लो, तो वो जो TARGET प्राइस आ रहा है वो 2625 का आ रहा है, जो उसका लाइफ टाइम हाई है दोस्तों। तो HUL फंडामेंटली तो बहुत ही साउंड और बेहतरीन कंपनी है, एवरी ईयर डिविडेंड देती है और बहुत ही अच्छा लोगों का वेल्थ बनाया है दोस्तों। बट शॉर्ट टर्म में आपको ये स्टॉक जब मार्केट बहुत करेक्टिव एक्शन में है तो यहाँ से आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न देने की क्षमता रखते हैं दोस्तों। और ये जो वीडियो है मैंने एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया है। अगर आपके वित्तीय सलाहकार इसमें निवेश करने की सलाह दोस्तों देते हैं तो आप इसमें बने रह सकते हैं। ये मेरा पर्सनल व्यू है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you very much दोस्तों।